penis size कितना होता है या कितना होना चाहिए, ये सवाल आपके मन में बार बार आता है, इसलिए आप मुझे यूट्यूब पर कमेंट डालते हो, व्हाट्सएप पर मैसेज करते हो। आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि नॉर्मल penis size कितना होना चाहिए, कितने साइज से आप अपनी एक नॉर्मल सेक्सुअल लाइफ जी सकते हो। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड तक जरूर देख लेना। मेरा नाम Dr.Sachin Tomar है और मैं एक होम्योपैथिक फिजिशियन हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल जरूर सब्सक्राइब कर देना और हाँ, वो जो ऑल का बटन होता है उसको जरूर आप दबा देना, क्योंकि यदि आप उसको प्रेस नहीं करोगे तो आपको जो मेरी वीडियो की नेक्स्ट नोटिफिकेशन है वे आप तक नहीं पहुंचेगी। अब बात करेंगे penis size की। देखिए, penis size दो स्टेट में होता है, एक तो फ्लैसिड मतलब एक डाउन स्टेट में होता है, एक इरेक्ट तनाव की स्थिति में होता है। जो मैं बात कर रहा हूँ आज penis size की, वो मैं अपने इंडियन कल्चर की बात कर रहा हूँ, मैं पूरी वर्ल्ड की बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि जो मेरे पास मैसेज आते हैं वे ज़्यादातर इंडिया से आते हैं या जो हमारे जो भारतीय हैं वहाँ उनके मैसेज आते हैं कि सर हमारा penis size इतना है, क्या ये नॉर्मल है या कितना होना चाहिए। देखिए, यदि इरेक्ट स्टेट में यानी कि तनाव की स्टेट में है तो penis size चार से साढ़े पाँच इंच का सफिशेंट है। मैं ये नहीं कह रहा कि साढ़े पाँच से ऊपर नहीं होता है, हो सकता है, लेकिन यदि हम एवरेज की बात करें, इंडियन की बात करें, चार से साढ़े पाँच इंच बिल्कुल नॉर्मल है। यदि आपका चार से साढ़े पाँच इंच के बीच में है तो कभी भी कोई मेडिसिन नहीं खाना, कभी कुछ किसी से कोई डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। और यदि आपका डाउन स्टेट में दो से तीन इंच के बीच में है, मतलब डाउन स्टेट में दो से तीन इंच में है या साढ़े तीन इंच तक है, तो बिल्कुल भी कोई मेडिसिन नहीं खाना, ना किसी से डिस्कस करना है, ना किसी डॉक्टर से मिलना है, ना कोई मेडिसिन खानी है, ना कोई क्रीम, चटनी, मल्हम, कोई इंजेक्शन कुछ नहीं लेना है। देखिए, यदि आपको ऐसा लग रहा है तो आप कहीं ना कहीं अपना पैसा बर्बाद करोगे। और जो मेरा वीडियो बनाने का मकसद है, इंटेंशन है कि आपका जो पैसा है वो बर्बाद होने से बचा सको। सबसे बड़ी बात है, आपको ये देखना है कि आपके पेनिस में तनाव है या नहीं है। मैटर ये करता है, साइज कभी भी मैटर नहीं करता है। मैं, मुझे इतने साल प्रैक्टिस हो गई करते हुए, तो कभी ऐसी कोई कंप्लेन नहीं आई है कि साइज को लेकर। लेकिन यदि आपके अंदर स्टेमिना नहीं है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं आपको दिक्कत आएगी। तो कभी भी इन लाइफ में स्टेमिना को लेकर आपको सोचना चाहिए, साइज को लेकर कभी नहीं सोचना चाहिए। यदि आपका साइज ठीक है लेकिन स्टेमिना कम है तो इसके लिए आप जो मेरा बनाया हुआ प्रोडक्ट है Purjoy, ये ट्राई कर सकते हो, बहुत अच्छे इसके रिजल्ट हैं। मतलब आपको जो मैं कभी भी आज तक वीडियो में मैंने ये नहीं कहा कि मैं ऐसी दवाई देता हूं कि जिससे साइज बढ़ जाए, कभी नहीं कहा। ना मेरे पास कोई ऐसी मेडिसिन है कि जिससे कि मैं कहूँ कि इस तेल को लगा लो, इस क्रीम को लगा लो, मल्लम को लगा लो, आपका साइज बढ़ जाएगा, क्योंकि आपका तो नॉर्मल साइज है। फिर आपको मेडिसिन की क्या ज़रूरत है? ज़रूरत है आपको स्टेमिना की, यानी कि आपको जो ब्लड फ्लो है वो कम हो गया है उसको बेटर बनाओ, जो मसल्स हैं वे वीक हो गई हैं उसको ताकतवर बनाओ। ये आपको काम करना है। लेकिन साइज के चक्कर में आकर अपना पैसा, अपना कीमती पैसा ज़िंदगी में कभी बर्बाद मत करना। किसी से कभी कंसल्ट मत करना कि मुझे अपना साइज बढ़ाना है। साइज जो मैंने आपको बताया है इरेक्ट पोजीशन में यदि आपका चार से साढ़े पाँच इंच है, बिल्कुल मत घबराना, कोई पैसा मत खर्च करना। मैं बार-बार यही बोलता हूँ, और जो मेरे पास कमेंट आते हैं या व्हाट्सएप पर आते हैं, मैं उनको भी बोल-, बोलता हूँ कि मेरे पास तो बिल्कुल भी मेडिसिन नहीं है। मैं कहता हूँ किसी के पास भी कोई मेडिसिन नहीं है, सिर्फ आपको अपना स्टेमिना बढ़ाना है, स्टेमिना बढ़ाना है, आप ये कैप्सूल इस्तेमाल कर सकते हो बस। और यदि आपका स्टेमिना ठीक है तो आप बिल्कुल एक सेक्सुअल लाइफ जी सकते हो। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको कोई प्रोडक्ट लेना है, यदि आपको ठीक है, आप अपने पार्टनर को सेटिस्फाइड कर रहे हो, प्री मैच्योर इजैकुलेशन नहीं है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन नहीं है, तो फिर किस बात की आप मेडिसिन खा रहे हो, किस बात की आप कोई वीडियो देख रहे हो या किसी से डिस्कस कर रहे हो। कभी भी ऐसा डिस्कस मत करना। तब भी कोई क्वेश्चन है, कोई बात समझ में नहीं आती है, तो आप डायरेक्ट मुझे मैसेज कर कर पूछ सकते हो। Thank you very much.